अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. Hope you all are doing great. आज की हमारी रेसिपी है Aloo Ki Bhujia. आज मैं आपको सिखाऊंगी जिस तरीके से हमारे घर में पसंद की जाती है। I am sure सबके घरों में बनती तो है, लेकिन आज मैं आपको अपने स्टाइल में बताऊंगी। अच्छा, इसके लिए मैंने एक पॉट के अंदर तकरीबन आधा कप ऑयल डाल के उसे थोड़ा सा गर्म कर लिया था और अब मैं इसमें एक लार्ज साइज़ onion बारीक बारीक काट कर उसे ऐड कर दूंगी और तब तक पकाऊंगी जब तक ये लाइट golden ना हो जाए। अच्छा, प्याज फ्राई करते हुए आपने मेक श्योर करना है कि आप इसमें चम्मच चलाते रहें, वरना कहीं से वो डार्क ब्राउन हो जाएगा और कहीं से लाइट ब्राउन रह जाएगा। अच्छा, तीन से चार मिनट तकरीबन इसे लो टू मीडियम हीट पे भूनने के बाद मैंने इसमें एक एक टेबल स्पून डाला है लहसुन और अदरक का पेस्ट, यानी कि Ginger Garlic paste. अब इसे एक से दो मिनट मज़ीद भूनने के बाद इसमें मैं दो टेबल स्पून भर के ज़ीरा डालूंगी और आधा teaspoon मेथी दाना डालूंगी और आधा teaspoon ही इसमें राई दाना डालूंगी। अब इसे मैं मिक्स करने के बाद इसमें कोई चार से पाँच टेबल स्पून जितना पानी ऐड कर दूंगी ताकि प्याज नीचे लगे ना और जो मैंने खड़े मसाले शामिल किए हैं वो भी जले ना। इस टाइम पर अब मैं इसमें tomatoes ऐड कर दूंगी जो कि मैंने तीन लिए थे बड़े साइज़ के। तो साथ साथ अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे जिसमें एक टेबल स्पून मैंने Red Chili powder लिया है, एक Tbspn Corriander Powder, salt अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालें इसमें। हाफ़ teaspoon मैंने इसमें शामिल की है हल्दी, डेढ़ teaspoon मैंने इसमें डाली है कुटी लाल मिर्च। अगर आपको थोड़ा स्पाइसी पसंद है मज़ीद तो आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। इसके अलावा इसमें एक पिंच मैंने लिया है kalonji का और एक पिंच लिया है मैंने ajwain का। स्पाइसेस ऐड करने के बाद इसे चम्मच से अच्छी तरह मिक्स कर लें और तकरीबन लो टू मीडियम हीट पर दो से तीन मिनट इसे मज़ीद भूनें। इसमें अब मैं ऐड कर दूंगी आधा ग्लास पानी और इसे ढककर लो टू मीडियम हीट के ऊपर चार से पाँच मिनट पकाऊंगी ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए। आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें। अब हम अपना मसाला चेक कर लेते हैं और टमाटर अच्छी तरह से बिल्कुल गल चुके हैं और अब इस पॉइंट पे मैं इसमें आलू ऐड करूँगी जो कि मैंने हाफ़ के जी लिए थे और इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया था। और साथ ही इसमें तकरीबन दो कप जितना मैं पानी शामिल कर दूँगी और मिक्स करके लो टू medium flame पे इसे पकने के लिए रख दूँगी पंद्रह से बीस मिनट। तकरीबन कोई बीस से बाईस मिनट के बाद हमारे Alookibhujiya रेडी हो गई थी। बहुत ही मज़े की और चटपटी सी बनी थी। आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ट्राई करके इसको बताना ज़रूर है कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी है। और लास्ट में अब हम इसके ऊपर धनिया गार्निश कर देंगे जो कि मैंने हैंडफुल अमाउंट में लिया था और बारीक बारीक इसे काट लिया था। और साथ चार से पाँच मैं इसमें green chilies ऐड कर दूँगी। Alookibhujiya को आप गरम गरम पराठों के साथ खाएं तो यकीन जाने आपका मज़ा दोबाला हो जाएगा। इस रेसिपी को आप रमज़ान में सहरी के टाइम भी बना कर देखें, I am sure आपकी फैमिली को ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।